दोस्तों अगर आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हो, ठीक है, ऑप्शन बाइंग, और आपको पोजीशन लेनी होती है कॉल साइड या तो पुट साइड, ठीक है, ऑप्शन बाइंग में इंट्राडे में, तो अगर आपको कोई ऐसी चीज मिल जाए जिसके बेस पे आप पता कर सको कि मार्केट का मूड आज क्या होने वाला है, मार्केट की ज्यादा प्रोबेबिलिटी आज कॉल साइड रहेगी कि ज्यादा प्रोबेबिलिटी पुट साइड रहेगी, मतलब अगर आप ये सोच पाओ कि चलो आज जिस तरह से मार्केट ओपन हुआ है, ठीक है, उसके बाद ज्यादा अगर मार्केट गिरता है तो कॉल साइड जाना है, मतलब बाय ऑन डिप्स करना है कि वहां पे हम पुट बाय कर ले, क्या सेफ रहेगा, प्रोबेबिलिटी कहां पे ज्यादा है। अगर ऐसी कोई टेक्निक मिल जाए तो आपका जो trading है वो बहुत ही इंप्रूव हो जाएगा, राइट। सो एक बहुत सिंपल टेक्निक बताता हूं, थोड़ा उसमें आपका जजमेंट का यूज करना पड़ेगा, कोई ऐसा स्पेसिफिक मैजिकल चीज नहीं बता रहा हूं मैं आपको, बट बहुत ही लॉजिक के साथ समझाऊंगा मैं आपको और बहुत मजा भी आएगा। आप चार्ट पे ध्यान देना। और ये जो मैं चीज सिखा रहा हूँ निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों के चार्ट में हम अप्लाई कर सकते हैं। और आपको समझाने के लिए मैंने कुछ रिसेंट ही महीने के कुछ डेट्स निकाली है जहां पे मैं आपको अच्छे बुरे एग्जाम्पल समझाना चाहता हूं कि डिसीजन कैसे लेना है। ध्यान रखना, अगर आप ऑप्शन बायर हो तो स्क्रीन पे ध्यान रखना अच्छी तरह से। देखो आज के दिन की मैं बात कर लेता हूँ, आज के दिन की शुरुआत करते हैं कि आज मार्केट गैप अप ओपन हुआ और बाद में ये जो पहली पंद्रह मिनट की Candle है, पंद्रह मिनट की Candle, ठीक है, इसके बेस पे हमें कुछ आइडेंटिफाई करना है, इसके बेस पे थोड़ा मार्केट का मूड उसमें से पता करना है हमको, ठीक है। सो अगर आप देखोगे कि आज की ये पंद्रह मिनट का हाई ये था और लो ये था, ठीक है। अब एक सबसे बड़ा ऑब्जर्वेशन, सबसे बड़ा ऑब्जर्वेशन, जैसे कि नौ पंद्रह को मार्केट ओपन होता है और ये Candle हमारे हाथ में आ जाती है नौ तीस को, ठीक है, नौ तीस को ये Candle हाथ में आ गई, फिर ये दूसरी Candle, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, छह Candle और आ गई, ठीक है। तब तक कि जब तक कितने बजे थे मार्केट में, दस पंद्रह बज गए, साढ़े दस बज गए, पौने ग्यारह बज गए, ग्यारह बज गए, साढ़े ग्यारह बज गए, मतलब नौ पंद्रह से लेके साढ़े ग्यारह तक ये Candle ने अपना लो नहीं तोड़ा था और ना ही तो ये Candle ने अपना अप तोड़ा था। देखो अप तोड़ा हुआ है उसने, पर इतना ज्यादा नहीं तोड़ा हुआ है, मैं फिर भी इसको ऐसा, क्योंकि बाद में वो नीचे आ गया था, ठीक है, ऐसी सिचुएशन थी। अब मेरा दिमाग क्या कर, कहता है मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से कि यहाँ पे वो डिले, डिले कर रहा है, Candle को नीचे ब्रेक नहीं कर रहा है। जब तक वो डिले कर रहा है, अभी तक Candle को नीचे ब्रेक नहीं कर रहा है, इसका मतलब मैं पुट साइड नहीं जाऊंगा। समझ आ रहा है, मैं अभी पुट साइड नहीं जाऊंगा। देखो मैं यहाँ पे पुट साइड जाके यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर सकता हूं, दैट इज ओके, बट मैं एक ओवरऑल पोजीशन की बात कर रहा हूं कि आज मेरा थिंकिंग ये होगा, क्योंकि ये डिले कर रहा है नीचे ब्रेक होने में, ये डिले कर रहा है, टाइम लगा रहा है। अगर ये वीक होता तो ब्रेक कर चुका होता, समझो अगर ये वीक होता तो ये ब्रेक कर चुका होता ना, सिंपल चीज है। पर जितना ज्यादा टाइम वो 9:15 से ज्यादा लगा रहा है उसको ब्रेक करने में, उतना मेरा पुट बाय करने का मूड थोड़ा थोड़ा कम हो जाएगा, समझ रहे हो। और इसके बाद क्या हुआ, ऊपर की तरफ आई, ठीक है। अब काफी सारे एग्जाम्पल है, जैसे कि 29 मार्च का। अब ये एग्जाम्पल देखना, मैं आपको काफी सारे एग्जाम्पल स्टडी करवाऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, 9:15 की कैंडल यहाँ पे थी, ठीक है, और 9:15 की कैंडल के बाद उसने यहाँ पे थोड़ा, देखो मैं आपको पॉइंट भी बता देता हूँ कि क्या वो मैटर करता है कि नहीं करता है। अ, यहाँ पे 44, 17,044 और 48, और इसका हाई था 23, मतलब 20-30 पॉइंट का ही इसने यहाँ पे हाई मारा है, ज्यादा नहीं, ठीक है। और यहाँ पे इसका लो है। अब देखो क्या हो रहा है यहाँ पे भी, कि यहाँ पे मार्केट का जो लो था वो ब्रेक किया 11 बजे, और वो भी इतना सिग्निफिकेंट ब्रेकआउट नहीं हुआ है। मैं चाहता हूं कि ऐसे ऐसे हो जाए। एक तो उसने 11 बजे तक ब्रेकआउट नहीं किया और वो भी कम किया यहाँ पे, तो यहाँ पे भी वीकनेस मॉडरेट है, एग्रेसिव वाली वीकनेस नहीं है, और मार्केट बाय ऑन डिप्स में कॉल की साइड चला गया। अंडरस्टैंड? ये लॉजिक धीरे धीरे समझो, मैं आपको समझाना क्या चाहता हूं। फिर ये वाला देखो मार्केट 28 मार्च को, 28 मार्च को ये हाई था और ये लो था। अब देखो मैं जो आपको बताना चाहता हूं, इंस्टेंट दूसरी कैंडल नीचे की तरफ चली गई तो वो वीकनेस बताता है, ठीक है। फिर कई बार तीसरी कैंडल भी नीचे चली जाती है, वो और ज्यादा वीकनेस बताता है। अब ऐसे कंडीशन में जब जब मार्केट ऊपर गया नीचे आया, ऊपर गया नीचे आया, ऊपर गया नीचे आया, समझ आ रहा है बात, बात को, ठीक है। काफी सारे एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास। 28 मार्च हो गया, 27 मार्च, ओके 27 मार्च का चार्ट देखो, ये जो कैंडल बनी है इस तरीके की कैंडल बनी, ठीक है। अब देखो उसने लो तो नहीं तोड़ा, दूसरी कैंडल ने अच्छा खासा हाई तोड़ दिया, तीसरी कैंडल ने भी अच्छा खासा, चौथी कैंडल ने भी अच्छा खासा हाई तोड़ दिया। तो अब जब भी वो गिरता है तो मेरी पॉसिबिलिटी कॉल बाइंग की ज्यादा हो जाएगी। वाई? क्योंकि ये नीचे की तरफ तो ब्रेक ही नहीं किया इसने, फिर से ऊपर गया, फिर से नीचे आया, वही यहाँ पे ही उसने सपोर्ट लिया, फिर से कॉल। और लास्ट एक्चुअली मैं ना दो तीस, दो पैंतालीस के बाद फिर मैं, मैं trading नहीं करता हूँ काफी सारी जगह पे, ओके। ये मेरा, मैंने एक रूल बताया है, क्योंकि वहां पे अगर गलत पोजीशन आ गई तो उसको रिकवर करने का कोई चांस नहीं मिलता है, but just to let you know. और यहाँ पे जो गिरावट आई है वो भी ये जो ये वाली कैंडल है उससे तो लो ही है, राइट। दूसरा थोड़ा एक प्राइस एक्शन थोड़ा मिक्स करो देता हूँ। अगर आज का सुबह का लो ये है ना, तो वही लास्ट दिन का भी लो था, इसलिए ये यहाँ पे रुका था, राइट। तो ऐसी छोटी छोटी चीज आप ऐड भी कर सकते हो।
फिर आता है 23 मार्च, 23 मार्च को चले जाते हैं, ये वाला देखो मार्केट गैप डाउन खुला और ये हमारी कैंडल थी, दूसरी कैंडल नीचे गई पर वो क्लोज नीचे नहीं हुई, राइट। सो ये मुझे यहाँ पे सिग्नल मिलता है कि वो नीचे नहीं, और तीसरी कैंडल ऊपर सीधी आ गई, ठीक है। तो इस तरीके का रिवर्स थोड़ा हुआ, तो मैं कॉल में जाऊंगा यहाँ पे, पता चल गया आपको, ओके। मेरा जो ट्रेड मिलेगा वो कॉल साइड मिलेगा। Twenty first March, twenty first March मतलब ये देखो, अब इसमें क्या हुआ, ये वाला और ये वाला, अब नीचे ये गया है कैंडल और वो पंद्रह, पंद्रह, पंद्रह सत्रह पॉइंट से ज्यादा नीचे नहीं गया, फिर वो टिका रहा टिका रहा। जितना ये लो को, जितना ये लो को जल्दी नहीं तोड़ता है, एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, आप, आप पुट में एग्रेसिव मत जाना उस दिन, अब देख लेना उस दिन आप बाय ऑन डिप्स में चले जाना, पुट में मत जाना, क्योंकि दो दो तीन तीन घंटे हो गए, अब मार्केट में सिर्फ तीन घंटे ही बाकी है, अभी तक उसने एग्रेसिवली नीचे नहीं गया तो चांसेस कम है। हाँ, क्या यहां से वो इस तरह जा सकता था? जा सकता था, पर प्रोबेबिलिटी कम होती है, समझ गए? तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ट्वेंटी फर्स्ट मार्च खत्म हो गया, पंद्रह मार्च को देखते हैं, पंद्रह मार्च को क्या हुआ। ओके देखो ये जो यहाँ पे ये था, सीधा लो तोड़ दिया, फिर से यहाँ पे लो, फिर से ऊपर जाके नीचे, तो ये होती है ना, ये ऐसी मूवमेंट कई बार हाथ में आ जाती है ना तो बहुत मजा आती है। इसमें दूसरा क्या होता है पता है कि अगर आप एक घंटे का इसका चार्ट अगर देखोगे ना, एक घंटे बोले एक दो तीन चार, तो वो एक घंटे की कैंडल भी नीचे ब्रेकआउट होती है। तो मैं वहां पे वन आवर का चार्ट भी देख लेता हूँ, तो बहुत बड़ी मूवमेंट हमारे पास आ जाती है, ठीक है। अब चौदह मार्च की देख लेते हैं, देखो ये वाले कैंडल चौदह मार्च को क्या किया, फर्स्ट कैंडल का ये था, थोड़ा ऊपर गया पंद्रह बीस पॉइंट, फिर उसने एक दो तीन चार, चार कैंडल मतलब ऑलमोस्ट एक घंटे के आसपास लगा दिया, फिर अच्छा सा ब्रेकडाउन दे दिया नीचे, फिर यहाँ पे बाइंग आई, देखो बाइंग आ रही थी और बाइंग यहाँ पे रुक गई और यहाँ पे उसने हाई मारा। तो मैं ये कंपेयर करता हूँ कि ये कहां तक जा रहा था, तो कि ये जो था ये एग्जैक्टली ये हाई के आसपास था, जैसे ही वहां से रिजेक्शन मारा तो मैं फिर से वो पुट बाय कर लूंगा, क्योंकि ये फिर से हाई क्रॉस करने में कामयाब नहीं हुआ। समझ आ गया, क्योंकि मार्केट नेगेटिव है। और लास्ट में थर्ड मार्च का एक एग्जांपल है, थर्ड मार्च, ओके हम्म ओके हम्म देखो गैप अप हुआ, ठीक है, और दूसरी या तो तीसरी कैंडल ने, चौथी कैंडल ने तो बहुत मस्त तरीके से ऊपर ही, मतलब वो बताना चाहता था कि भाई मार्केट में एक घंटा हो गया है, मैं ना तो नीचे का लो तोड़ रहा हूं और एक घंटे की, एक घंटे वाली कैंडल भी अप जा रही है, तो वो ऊपर ही जाएगा। उस टाइम पे देखो, उस टाइम पे मैं, मैं अचानक यहाँ पे मार्केट गिरा तो मैं पुट बाय नहीं करूंगा। वाई? क्योंकि ये लो से बहुत दूर है, और इसका ने जो डिस्टेंस है वो काफी सारे पॉइंट का कैप्चर कर लिया है। अंडरस्टैंड? सो यहाँ पे मैं आपको कुछ समराइज कर देता हूँ tips के भाई क्या देखना है और क्या हमें सोचना है। देखो 15 मिनट की जो Candle होती है, 15 मिनट की Candle, ठीक है, वो हमें थोड़ा किस तरह से ब्रेकआउट होती है, मतलब उसको नीचे जाना है तो वो टाइम क्यों ले रहा है, यहाँ पे दो दो घंटे बर्बाद क्यों कर रहा है, वो ब्रेक क्यों नहीं कर रहा है, ये हमारे मन में क्वेश्चन होना चाहिए। मतलब वो ब्रेक इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि लोग वहां पे सेल नहीं कर रहे। तो इनकेस अगर आप पुट में जाना भी चाहते हो तो 50% क्वांटिटी में जाओ, ज्यादा मत जाओ पुट में, राइट। पर जब तक वो ब्रेक नहीं कर रहा है इसका मतलब में वीकनेस ऑलरेडी मॉडरेट हो चुकी है। अगर ये 15 मिनट की Candle है, ठीक है, और ये इसका हाई और लो है और वो तुरंत ब्रेक कर देता है तो मेरे लिए वो अच्छा है। फिर तीसरी Candle भी तुरंत ब्रेक कर दी तो मेरे लिए वो बेस्ट है, क्योंकि जितना वो अपने हाई से दूर जा रहा है वीकनेस मेरे लिए उतनी ज्यादा अच्छी है। और अगर वो ऊपर जाता है मैं तो और क्वांटिटी वहां पे ऐड करूंगा। उसी तरह से उसी तरह से वो फटाफट सीधा ऊपर चला जाता है दूसरी Candle में, तीसरी Candle में, तो मुझे पता है कि लो तो उसने पीछे छोड़ दिया है, तो आज अगर वो नीचे आता है तो मैं बाय ऑन डिप्स पे ज्यादा फोकस करूंगा, प्रोवाइडेड प्रोवाइडेड कि भाई ये लो ना तोड़े। जब ये लो तोड़ता है तो मेरा सब लॉजिक फेल हो जाता है। अंडरस्टैंड मैं किस तरह से सोच रहा हूं, बहुत सिंपल चीज है पर आपको कोई नहीं सिखाने वाला है। ये मार्केट का प्राइस एक्शन के बेस पे, एक ही Candle के बेस पे मैं मूड ट्राई कर रहा हूं, और जहां पे मुझे रिस्क लग रहा है कि नहीं मुझे फिर भी पुट में जाना है तो मैं 50% क्वांटिटी में स्विच कर देता हूं कि हाँ भाई अगर मैं गलत भी साबित हुआ तो मेरे साथ उतना, और मैं जहां पे मुझे लगता है कि भाई मार्केट मेरे फेवर में जाता है मैं 100% क्वांटिटी के साथ ट्रेड करने लगता हूँ। अंडरस्टैंड? सो आई होप ये वीडियो को आपको अच्छा लगा होगा। आप ये टेक्निक अडॉप्ट करके देखना, उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा जजमेंट लेने में। फिर से मेरा वीडियो देखना अगर ना समझ में आ पाए तो, और इसको अप्लाई करके मुझे कमेंट्स में फीडबैक भी देना कि किस तरह से ये वर्क कर रहा है। बाकी मिलते रहेंगे अच्छे अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए wish you lots of love and happiness. दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट कि अगर आप निफ्टी और बैंक निफ्टी में कैपेबल बनना चाहते हो, अगर आपका बहुत बड़ा फोकस ऑप्शंस पे है, तो मैं आपको कहूंगा कि इंडिया की number one Telegram channel Nifty bank Nifty VIP traders हमने क्रिएट की है, उसमें आप आसानी से जुड़ सकते हो, क्योंकि ये चैनल का एम ये है कि आपको डेली एनालिसिस दिया जाए निफ्टी और बैंक निफ्टी का, लाइव मार्केट में मेजर प्राइस एक्शन के लेवल के अपडेट्स आपको दिए जाएंगे। दूसरा, वीकेंड का यूज किया जाएगा Strategies को सीखने में, टेक्निक्स को सीखने में, और एक मेरी सीरीज चालू होगी जिसको बोलते हैं ऑप्शंस में जीते कैसे। सो ऑप्शन बाइंग और सेलिंग और हेजिंग में कैसे मास्टर बनना है, माइंडसेट आ गया, मनी आ गया, मार्केट आ गया, तो और क्यू एंड ए सेशंस के वीडियो भी होंगे। तो सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहाँ पे प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट होंगे, दूसरे ड्रामाबाजी होगी, ऐसा नहीं। ये 360 डिग्री आप इसको मेंटरशिप और कोचिंग प्रोग्राम भी बोल सकते हो, जहां पे आपको लाइव लेवल्स भी मिलेंगे, प्राइस एक्शंस के वीडियोस भी मिलेंगे, नए नए सेटअप्स भी आपको दिए जाएंगे और आपके माइंडसेट और टेक्निक्स पे कैसे काम करना है और आपके क्वेश्चंस के आपको आंसर भी मिल जाएंगे। यही नहीं, उसके साथ ही हम लोगों ने एक टूल बनाया जिसका नाम है ऑप्शन ऑर्डर मास्टर। खास करके ऑप्शन ट्रेडर्स के लिए एंट्री बहुत ही फास्ट होनी चाहिए, तो उनके लिए टूल है। ये टूल बहुत मेहनत करके बनाया, ये आपको मिल जाएगा। उसके बेस पे ये टूल का स्क्रीनशॉट है, आपके पास ऑटोमेटेड ओटीएम स्ट्राइक्स, एटीएम स्ट्राइक और आईटीएम स्ट्राइक्स आ जाएंगी। उसके बेस के फटाफट आप मार्केट ऑर्डर और फटाफट आप ब्रेकआउट ऑर्डर डाल सकते हो, ताकि आपको बहुत झंझट करने की जरूरत नहीं है। ये टूल ऐसे ही फ्री मिल जाएगा। अगर ये चैनल ज्वाइन करना चाहते हो और लाइफ में कैपेबल बनना चाहते हो, किसी पे डिपेंड नहीं रहना है और फालतू tips या calls नहीं चाहिए, तो डिस्क्रिप्शन आप चेक कर लेना। आपको डिस्क्रिप्शन में ये वीआईपी जो ट्रेडर्स चैनल है उसकी लिंक मिल जाएगी, वो आप ज्वाइन कर सकते हो और आप टारगेट करो कि आप थोड़े महीने बाद आप अपने आप ही कैपेबल बन जाओगे, ठीक है।